Why earth pin is longer and thicker? Three pin plug की ऊपर वाली पिन लंबी और मोटी क्यों होती है? लॉन्गर और थिकर पिन का कंसेप्ट वर्ल्ड वाइड एक जैसा ही क्यों होता है? टॉप पिन नीचे की दो पिन से डिफरेंट क्यों होती है? फ्रेंड्स, क्या आपके माइंड में भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं? मैं ऐसा इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि मुझसे जब एक बच्चे ने ये सवाल पूछा तो मैं उसका रिप्लाई नहीं कर पाई, बिकॉज़ मुझे खुद नहीं पता था। जब मैंने सर्च किया तब मुझे पता चला कि three pin plug में टॉप पिन मोटी और लंबी क्यों होती है। जैसे सॉकेट का एक होल गहरा और मोटा होता है, ठीक वैसे ही प्लग की टॉप पिन बिग और थिक होती है, जिसे आप लोग अर्थ पिन भी कहते हैं। नीचे की दो पिन में से एक पिन फेस पिन कहलाती है और दूसरी न्यूट्रल पिन कहलाती है। इसका यूज़ मेन लाइन की सप्लाई और करंट को कैरी करने के लिए किया जाता है और जो अर्थ पिन होता है उसका यूज़ प्लग से जुड़े हुए करंट को प्रॉपर Earthing देने के लिए किया जाता है। अर्थ पिन का यूज़ हमारी सेफ्टी के लिए भी किया जाता है और इस बात को सुनिश्चित करता है कि धातु की सतह वाले अप्लायंसेज यानी उपकरण हमेशा अर्थ पोटेंशियल पर यानी कि ज़ीरो वोल्ट पर रहें, क्योंकि इससे करंट नहीं लगता। अब यहाँ हम आपको दो रीज़न बताते हैं मोटी पिन होने का। नंबर वन, गलत तरीके से पिन को सॉकेट में लगाने से प्रिवेंट करती है। जैसा कि आपको अभी बताया था कि एक पिन लाइव या फेस पिन होती है, दूसरी न्यूट्रल और ये अर्थ पिन होती है। अगर किसी अप्लायंस की पिन सेम साइज़ की हो और सॉकेट की भी सेम साइज़ की थिकनेस हो और आप सेम साइज़ की पिन होने के कारण बाय मिस्टेक गलत तरीके से प्लग कर देंगे तो प्रेस की मेटालिक बॉडी या वायर को टच करते ही आपको डेफिनेटली शॉक ज़रूर लगेगा। इसलिए टॉप पिन का डायमीटर लॉन्ग एंड थिक होता है, जिससे आप अगर गलत प्लग इन भी कर रहे हैं तो ये सॉकेट में इंसर्ट नहीं होगा। अब हम आपको सेकंड रीज़न बताते हैं, फर्स्ट इन लास्ट आउट। ये समझने के लिए आगे की वीडियो ज़रूर देखें, पूरी समझें। Earthing वाली बाकी दो पिन से हमेशा थिक एंड लॉन्ग होती है और ये इस बात को सुनिश्चित करता है कि प्लग से जुड़ा हुआ करंट मेन सप्लाई से जुड़ने से पहले और मेन सप्लाई से अलग होने के बाद हमेशा प्रॉपर Earthing में रहे। जब हम Earthing वाला पिन सॉकेट में लगाते हैं तो ये पिन लंबी होने की वजह से सबसे पहले सॉकेट में जाती है, जिससे हमारे उपकरण मेन सप्लाई से जुड़ने से पहले ही प्रॉपर तरीके से अर्थ हो जाते हैं। इसी तरह प्लग को सॉकेट से बाहर निकालने के बाद भी पहले फेस और न्यूट्रल वाले पिन अलग होते हैं और सबसे लास्ट में अर्थ वाला पिन निकलता है। इससे हमारे उपकरण को लास्ट तक Earthing मिलती रहती है। फॉर एग्जाम्पल, आप अपने घर में जाने अनजाने में कूलर पर हाथ रखकर उसका प्लग सॉकेट में अगर लगाते हैं और वो प्लग थ्री पिन वाला है तो Earthing वाला पिन लंबा होने की वजह से सॉकेट में पहले जाएगा, फेस और न्यूट्रल पिन बाद में जाएगा और इस वजह से कूलर को Earthing पहले मिल जाएगी और आपको शॉक नहीं लगेगा। इसी तरह जब हम वो प्लग निकालते हैं, Earthing वाला पिन लंबा होने की वजह से सबसे बाद में निकलता है, जिससे Earthing लास्ट तक बनी रहती है। अगर आप अपने घर में इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि इक्विपमेंट में Earthing सही हो और हमेशा three pin plug का ही यूज़ करें, क्योंकि ये आपकी सुरक्षा के लिए बेहद ज़रूरी है। फ्रेंड्स, अब आपको सेकंड रीज़न भी समझ में आ गया होगा कि फर्स्ट इन लास्ट आउट क्या है। I hope आपको समझ आ ये भी आ गया होगा कि why earth pin is longer and thicker.